राष्ट्रीय राजधानी में मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के सी एम पद से इस्तीफे के ऐलान के बाद दिल्ली की राजनीति में तूफान सा आ गया है। आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक ने कहा कि वह दो दिन बाद मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देंगे। इस सियासी उठापटक के बीच कांग्रेस नेता और राजस्थान के पूर्व उपमुख्यमंत्री sachin pilot का बयान सुर्खियों में है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस दिल्ली में हर चुनौती का सामना करने के लिए पूरी तरह तैयार है। sachin pilot ने आगे कहा, दिल्ली में जो भी आगामी घटनाक्रम होगा, कांग्रेस उसके लिए पूरी तरह तैयार है। हम अपने नेतृत्व के निर्देशों का पालन करेंगे और हर चुनावी चुनौती का सामना करेंगे। दिल्ली और हरियाणा में कांग्रेस मजबूती से चुनाव लड़ेगी। sachin pilot ने कहा, यह उनके दल का फैसला है, लेकिन लोकतंत्र में आखिरी फैसला जनता का होता है। कांग्रेस हर चुनौती के लिए हमेशा तैयार रहती है। हरियाणा और जम्मू कश्मीर में चुनाव हो रहे हैं। कांग्रेस और हमारा गठबंधन इन दोनों राज्यों में भारी बहुमत से विजयी होगा। बीजेपी ने हर जगह सत्ता का गलत इस्तेमाल किया है। जनता ने विकास और सुधार के लिए सरकार चुनी थी, लेकिन बीजेपी ने विरोधियों को निशाना बनाना, मुख्यमंत्रियों को जेल में डालना, संविधान की मर्यादाओं को तोड़ना अपना मुख्य एजेंडा बना लिया है। रोचक बात यह है कि पिछले एक दशक में बीजेपी पर विपक्षी नेताओं ने आरोप लगाया है कि वह राजनीतिक बदले की भावना से काम करती है। हाल के समय में कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों और नेताओं पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाकर जेल में डाल दिया गया है। लेकिन ऐसे मामलों में अक्सर विपक्ष के दावे होते हैं कि ये सिर्फ राजनीतिक षड्यंत्र का हिस्सा है और जनता अब इसे बखूबी समझ चुकी है। sachin pilot ने पीएम मोदी पर निशाना साधते हुए कहा, कश्मीर में इंडिया गठबंधन पर आरोप लगाने वाली बीजेपी खुद संविधान से खिलवाड़ करती है। बीजेपी के नेताओं ने मंच से संविधान में छेड़छाड़ की बातें की, जो लोकसभा चुनाव में एक बड़ा मुद्दा बन गया। अब बीजेपी बैकफुट पर है और राहुल गांधी के नेता प्रतिपक्ष बनने के बाद विपक्ष एजेंडा तय कर रहा है। सदन के भीतर और बाहर बीजेपी को अब अपने कदम पीछे खींचने पड़ रहे हैं। sachin pilot के इन तीखे बयानों ने सियासी गलियारों में हलचल मचा दी है और कांग्रेस की आगामी रणनीति को लेकर अटकलें तेज हो गई हैं।